हेलो फ्रेंड्स, मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट में अगर समझ में ना आ रहा हो ना क्या बनाएं और आप इडली डोसा पिज़्ज़ा बर्गर खाने के शौकीन हैं तो आज मैं बनाने वाली हूँ एक ऐसी ही बढ़िया सी रेसिपी जो आपको इन चारों चीज़ों की याद दिला देगी। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाएंगे आज हम एक कप सूजी से। तो यहाँ पर हमने बारीक वाला सूजी लिया है। अगर आपके पास बारीक वाला सूजी ना हो तो आप ग्राइंडर में एक बार चलाकर इसको थोड़ा सा बारीक कर लीजिए। बहुत बारीक है, मोटी सूजी से ये नाश्ता इतना अच्छा नहीं बनेगा। अब इसके साथ में ही हम ऐड करेंगे दो चम्मच चपाती वाला नॉर्मल गेहूं का आटा, जिससे हम रोटी वगैरह बनाते हैं, वही आटा हमें यहाँ पर दो चम्मच डालना है। एक कप सूजी डालिए तो एक कप हमने यहाँ पर पानी लिया है और उसमें से तीन चौथाई कप पानी हमने यहाँ पर डाल दिया है। साथ में डाला है आधा नींबू का जूस और डालकर अब सारी चीज़ों को अच्छे से हम यहाँ मिक्स दे देंगे। तो अभी ये बैटर मुझे थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, बचा हुआ पानी भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो टोटल एक कप पानी हमारा इसके अंदर ऐड हो चुका है। एक कप सूजी के साथ जाएगा पूरा एक कप पानी। इस बैटर को हमें ना तो ज़्यादा गाढ़ा ही रखना है और ना ही ज़्यादा पतला बनाना है, थोड़ा सा थिक चाहिए, बिल्कुल इसी तरीके का कंसिस्टेंसी आप यहाँ पर देख लीजिए। अब सूजी से बनाया तो थोड़ी देर इसको रेस्ट पे रख देते हैं और इतने कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। तो यहाँ पर हमने एक पैन चढ़ाया है, पैन में डालेंगे दो चम्मच तेल, साथ में डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा जब अच्छे से क्रैकल हो जाए तो इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आप खाते हैं लहसुन तो डाल दीजिए, नहीं तो अदरक भी डाल देंगे तो उससे भी अच्छे से काम चल जाएगा। जब दोनों चीज़ हमारी अच्छे से भुन जाए तो यहाँ पर डालेंगे हम दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई और एक साथ में डालेंगे प्याज। प्याज को हमें यहाँ पर सिर्फ ट्रांसलूसेंट होने तक ही पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं। और ये प्याज हमारा अच्छे से यहाँ पर ट्रांसलूसेंट हो गया तो अब इसमें एक कच्चा आलू डाला है बारीक कट कर कर, आधी गाजर ली है बारीक कट कर कर, दोनों ही सब्जियाँ हार्ड हैं तो इसमें टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। नमक डालने से दोनों सब्जियां बहुत अच्छे से जल्दी से गल जाएंगी। अगर आपके पास गाजर नहीं है तो आप यहाँ पर आलू से भी इस रेसिपी को बना सकते हैं या अपने पसंद की और भी सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर आधी शिमला मिर्च ली है, इसको भी बारीक कट कर कर डालना है। सब्जियाँ कोई भी ले पर उसको काटना हमने बारीक ही है। तो अब इसको पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर हम अच्छे से पकने देंगे। और सब्जियों को हमने बारीक काटा था तो इस वजह से देखिए बहुत अच्छे से सब्जियां हमारी गल चुकी है। तो अब इसमें ऐड कर लेते हैं कुछ बेसिक से मसाले। एक चौथाई चम्मच डालेंगे हल्दी। अच्छे कलर के लिए हम यहाँ पर आधी चम्मच डाल रहे हैं काश्मीरी लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच डालेंगे गरम मसाला और साथ में डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच ही यहाँ पर अमचूर पाउडर। बेसिक से मसाले हैं, सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर दे। अगर आपके पास काश्मीरी लाल मिर्च ना हो तो आप यहाँ पर दो चम्मच टोमेटो केचप भी डाल सकते हैं, उससे भी इस फीलिंग में बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। तो देखिए ये बनकर हमारी रेडी है। ऊपर से डाल देते हैं अब हरा धनिया। हरा धनिया डाल देंगे तो फ्लेवर और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। तो चलिए अब इसे हम घोट लेते हैं, यानी कि मैशर से अच्छे से मैश कर लेते हैं, क्योंकि हमने सब्जियों को यहाँ पर बारीक चाहिए, खड़ा खड़ा नहीं चाहिए। तो बहुत अच्छे से सब्जी हमने यहाँ पर मैश कर ली है। जैसे हम पाव भाजी के लिए मैश करते हैं बिल्कुल सेम उसी तरीके से। कहीं ना कहीं इस रेसिपी में पाव भाजी का भी फ्लेवर आने वाला है। तो चलिए अब गैस की फ्लेम को कर देते हैं बंद और इसे होने देते हैं थोड़ा सा ठंडा, क्योंकि ये बनकर हमारी हो चुकी है रेडी। अब देख लेते हैं अपने सूजी के बैटर को। इतने टाइम में ये देखिए सूजी भी हमारी बहुत अच्छे से फूल चुकी है, देखकर ही पता लग रहा होगा। और जो बैटर है वो और भी थोड़ा सा थिक हो गया है, पर कोई दिक्कत नहीं है, हमें इसमें पानी नहीं डालना है। अब इसमें हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। नमक हमने पहले नहीं डाला था। और साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे खाने वाला मीठा सोडा भी कहते हैं। और इन दोनों चीज़ों को डालकर अब इस बैटर को हम अच्छे से मिक्स दे देंगे। मिक्स बहुत अच्छे से देना है और दोनों ही चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। तो चलिए बैटर बनकर हमारा रेडी है। अब इसे लेकर चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने यहाँ पर एक पैन चढ़ाया छोटू सा। आप यहाँ पर नॉर्मल तवा भी ले सकते हैं, सादा आयरन तवा या फिर नॉन स्टिक तवा या फिर कोई पैन, बड़ा पैन, छोटा पैन, जो भी हो आपके पास। सभी भी ये नाश्ता बहुत ईजिली बन जाता है। हल्का सा नीचे एक या डेढ़ चम्मच तेल डालकर बिल्कुल पतली सी एक लेयर बिछाएंगे, जितना बड़ा या छोटा नाश्ता आपको बनाना है। तो मैं ज़्यादा बड़ा नहीं, थोड़ा छोटा ही बना रही हूँ, तो इस वजह से मैंने इतना ही इसको फैलाया है बारीक बारीक। अब जो फिलिंग बना के हमने तैयार करी है उस फिलिंग को हम यहाँ पर इस तरीके से फैला देंगे। और फिलिंग में से सच बताऊँ तो पाव भाजी वाली बहुत बढ़िया स्मेल आ रही है, फैलाते फैलाते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो अच्छे से हमने यहाँ पर फैला दी है। एक बार आप इस फिलिंग को इस तरीके से बनाकर देखना, सच में आपको इसका टेस्ट बहुत पसंद आने वाला है। और बस ऊपर से भी इस खोल की हम एक पतली सी लेयर बिछा देंगे। मोटी नहीं बिछानी है क्योंकि फूलने के बाद अपने आप ही थोड़ा सा मोटा हो जाएगा, थिक हो जाएगा, तो लेयर हमने पतली ही रखनी है। बस लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए पकने दिया है। अब इस तरीके से हम इसको पलट देंगे, थोड़ा सा सावधानी से पलटे, वैसे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी पर फिर भी थोड़ा सावधानी से पलटे। और ये देखिए आप इसका लुक देख ही सकते हैं, बहुत कम तेल के साथ हेल्दी चटपटा सा नाश्ता बनकर हमारा तैयार है। नीचे से भी हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। बहुत कम तेल के साथ ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। और देखिए दूसरी साइड से भी आप इस नाश्ते का लुक देख लीजिए। अगर आपको भी मॉर्निंग में बच्चों के लिए टिफ़िन में कुछ नया देना है तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। इंस्टेंट बन जाती है और हेल्दी है, कम तेल के साथ है, घर के ही सामान से बनकर ये रेडी हो जाती है। तो मैंने यहाँ पर दो पीस बना लिए हैं और आप इसका एक फाइनल लुक देख सकते हैं। आप इसको बच्चों के टिफ़िन में स्लाइसेस में कट कर कर भी दे सकते हैं। एक पीस में से आप दो स्लाइस या चार स्लाइस बहुत आराम से कट कर सकते हैं। और टेस्टी तो ये इतना है कि बच्चे तो आपसे ये रोज़ बनवाने वाले हैं और बच्चे ही क्यों, घर में सभी को ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। तो मैं यहाँ पर आपको एक पीस अच्छे से अंदर से कट कर कर दिखा देती हूँ कि हमारी फिलिंग कैसी लग रही है। और बहुत स्पंजी नाश्ता बनकर तैयार होता है। और ये देखिए, है ना मज़ेदार। तो आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो रेसिपी का फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर से दीजिएगा कि आप हमसे कहाँ से जुड़े हुए हैं और इस रेसिपी को कहाँ से देख रहे हैं। तो आज की वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी डिफरेंट डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.